नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं learnwell चैनल। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं Excel to Tally e commerce data import करने के लिए Tally 5 में। तो Tally 5 दोस्तों अपना बहुत ही बढ़िया चल रहा है, अभी लोग बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हैं Tally 5 को। और Tally 5 में आप डायरेक्ट डेटा इंपोर्ट कर सके बिना किसी करेक्शन के, बिना किसी चीज़ों के। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे यूज करना है Excel to Tally ultimate e commerce 5 के लिए। तो दोस्तों ये है मेरे पास में Tally Prime 5 के लिए डाटा इंपोर्ट करने के लिए ई कॉमर्स की एंट्री आप इससे कर सकते हैं। कोई सा भी आपका ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म हो, सभी की एंट्री हो जाती है। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हो, ऊपर भी कंपनीज़ का नाम डला हुआ है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो, उड़ान, स्नैपडील, ये सभी चीज़ें हैं। और साथ में आपको यहाँ भी लिस्टिंग मिल जाएगी क्या आप क्या क्या डेटा इंपोर्ट कर सकते हैं। तो इसमें सभी तरीके के आप डेटा इंपोर्ट कर सकते हैं। आपका कोई सा भी डेटा हो, कोई सा भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म हो, उससे रिलेटेड आप सभी डेटा इंपोर्ट कर सकते हैं। इवन आपका कुछ भी अलग से भी कोई एंट्री है, परचेज वगैरह की एंट्री है, सेल की एंट्री है, अलग से भी है, जेबी की एंट्री है, आप उसको भी यहाँ से कर सकते हैं। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ कुछ एंट्रीज करके। जैसे मेरे पास में भी इतनी सारी ये फाइल्स हैं, मैं इसमें से चलिए फ्लिपकार्ट की एंट्री अगर करता हूँ तो मैं फ्लिपकार्ट का डेटा इधर लेके आऊँगा मेरी सीट में। इसमें आपको कॉपी पेस्ट वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे अपने को सीधा पहले डेटा सीट में आ जाना है दोस्तों। डेटा सीट में आने के बाद में आपको इधर learnwell टैब मिलता है ऊपर में। यही सब बटन्स को अपने को यूज करना रहता है जो यहाँ बटन्स दी हुई हैं। जैसे क्लियर बटन है, क्लियर पे क्लिक करेंगे, कुछ रहेगा यहाँ पहले से वो हट जाता है। उसके बाद फिर लोड बटन पे क्लिक करेंगे। लोड बटन पे क्लिक करने के बाद में आपको जो भी एंट्री करनी है वो आप उसको उठा लेंगे यहाँ पे। जैसे मुझे सेल्स की एंट्री करनी है तो मैं ये फाइल उठाऊँगा यहाँ से। तो अभी आप देख सकते हैं ये अपना फ्लिपकार्ट का डेटा है। अब इसमें तीन चार सीट रहती हैं, सेल्स रिपोर्ट है, कैशबैक है, हेल्प करके है। तो जो भी आपको एंट्री करनी रहती है उसको आपको पहले रखना रहता है। जैसे मैंने यहाँ पे सेल्स रिपोर्ट को सबसे पहले रखा हुआ है तो सेल्स रिपोर्ट अपनी यहाँ पे आ जाएगी। और अपने को जैसे क्लिपबोर्ड में कॉपी वगैरह नहीं करना है, इसको अपने को नो कर देना है। तो अब आपका डेटा यहाँ पे फ्लिपकार्ट का जो भी फाइल है, जो भी चीज़ें थी वहाँ से उठ के इधर पहुँच चुकी है डेटा सीट में। आपको यहाँ पे कोई भी कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब अपन क्या करेंगे, सीधा ये डेटा वाउचर शीट में उठाएंगे। अब जो भी आपका जीएसटी नंबर है दोस्तों, आप इस जीएसटी नंबर को डिटेल शीट में अपडेट कर दीजिए। ठीक है, तो ये दोनों जगह आप अपडेट कर देंगे। और साथ ही ये मल्टी जीएसटी भी सपोर्ट करता है। तो अगर आपके एक से ज़्यादा जीएसटी आईएन है, अलग अलग स्टेट के आपके जीएसटी आईएन है, तो आप यहाँ पे उसकी लिस्टिंग कर सकते हैं। इसमें आप काफ़ी सारे स्टेट डाल सकते हैं। तो आपके जितने भी स्टेट हैं सभी के सभी यहाँ पे आ जाएंगे। एक से ज़्यादा स्टेट है तो आप यूज करिए। अब जैसे अगर मैं इसमें फ़िल्टर लगा के एक बार देखूँ तो इसमें अभी मेरा एक ही जीएसटी नंबर डला हुआ है, एक ही स्टेट है, कोई दिक्कत नहीं है। आपके मल्टीपल स्टेट हैं तो आप मल्टीपल स्टेट यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं, एक के नीचे एक डाल सकते हैं।
अब दोस्तों यहाँ पे अपना डेटा शीट में जैसे फाइल आ चुकी है, अब अपन को वाउचर शीट में जाना है। वाउचर शीट्स के थ्रू ही एंट्री होनी है, तो अब यहाँ पे वो डेटा को उठाएंगे। अब ऊपर में आपको फिर वापस से learnwell टैब में जाना है। अब इसको भी पहले क्लियर कर देंगे तो कुछ चीज़ें जो भी रहेंगी पहले से वो हट जाएंगी। फिर उसके बाद यहाँ पे दोस्तों पिक करेंगे, pick data from data sheet. इस बटन पे क्लिक करने से क्या करता है, ये डेटा शीट से आपका जो डेटा है वो उठा के यहाँ पे लेके आ जाता है। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका voucher date, voucher number, reference number, ये सभी चीज़ें यहाँ पे आ चुकी हैं। इसमें आपका क्रेडिट नोट वगैरह भी आ जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे में ये क्रेडिट नोट्स आ गए हैं और ऊपर जितने भी हैं वो आपके सेल्स आ गए हैं। तो ये क्या है, फिल्टर करके लेके आता है यहाँ पे। और आइटम नेम वगैरह आ गए, आपका आइटम का डिटेल, उसका एच एस एन कोड आ गया, जी एस टी परसेंटेज किस में क्या है, बारह परसेंट, पाँच परसेंट वाला, और साथ में आपका किस में कितना जी एस टी डिटेल है, कितना लगा हुआ है, सारे डिटेल लेके आ जाता है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपके स्टेट्स को भी लेके आता है ताकि आपका जीएसटी में, G S T R one में आपका प्रॉपर कैलकुलेशन जाए। और इसमें क्या रहता है कि ये अपने आप ही सुधार देता है चीज़ों को। कुछ कुछ क्या है, स्टेट का स्पेलिंग वगैरह जैसे गलत रहता है तो इसको चेंज कर देता है। जैसे अंडमान निकोबार आइसलैंड हो गया, ये आपका इसने चेंज कर दिया। अब जैसे जम्मू एंड कश्मीर करके उसमें एंड लगा रहता है तो एन वाला चिन्ह लगाएगा। तो ये सभी चीज़ें जो है अपने आप ही सुधार देता है। जो भी इसमें गलतियां रहती हैं फ्लिपकार्ट की सीट में वो सारा कुछ यहाँ पे चेंज करके लेके आ जाता है दोस्तों। अब नेक्स्ट अपन दोस्तों यूज करेंगे वैलिडेट बटन को। वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो ये वैलिडेशन कंप्लीट होता है। वैलिडेशन कंप्लीट होने से क्या होता है कि इधर ये कुछ लास्ट में कैलकुलेशन करता है कि एक ही इनवॉइस में कितने आइटम गए हैं, दो से तीन आइटम है एक ही इनवॉइस के अंदर, उसकी भी एंट्री करेगा। उसमें और भी कुछ कुछ जो जीएसटी से रिलेटेड कैलकुलेशन है, राउंड ऑफ वगैरह के कैलकुलेशन है, ये सारे कैलकुलेशन अपने आप वहाँ पे कर लेता है सिर्फ वैलिडेट करने से। तो चलिए मैं यहाँ पे एक पहले एक कंपनी क्रिएट कर देता हूँ। मैं कुछ भी एक अभी नाम दे दे रहा हूँ, एबीसी कंपनी करके। तो जो भी दोस्तों आपका स्टेट है आपको वो स्टेट वगैरह सब कुछ प्रॉपर डाल के रखना है टैली के अंदर जैसा जो डलता है। और यहाँ पे भी अपन जीएसटी नंबर ये वाला डाल देते हैं। ये मैंने जीएसटी नंबर डाल दिया और इसको मैं सेव कर देता हूँ। और इधर मैं आपको दिखा दूँ हेल्प में जाके, अबाउट में जाके, तो अभी मैं Tally 5.1 लेटेस्ट वर्जन यूज कर रहा हूँ दोस्तों। तो आप इसको Tally Prime 5 में चला सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और बिना किसी एरर के, कोई भी एरर नहीं आपको दिखेगा टैली के अंदर एंट्री होने के बाद में। तो ये सारा डिटेल आ गया दोस्तों। अभी क्या है, मेरा टैली जो है वो एजुकेशनल मोड में है, आप यहाँ देख सकते हैं Tally Prime एजुकेशनल मोड में है। आप इसको किसी भी वर्जन में यूज कर सकते हैं। फिलहाल मुझे एजुकेशनल में यूज़ करना है इसलिए मैं इसका डेट अभी चेंज कर दे रहा हूँ। मैं एक ही डेट में रखूँगा एंट्रीज़ को, बाकी आपको डेट चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप किसी भी टैली में यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है।
ये मैंने डेट दोस्तों चेंज कर दिया। अब यहाँ पे दोस्तों आप देखें मैंने वैलिडेट कर दिया था, पोस्ट मास्टर करके बटन है, तो पोस्ट मास्टर पे जब मैं क्लिक करूँगा तो ये क्या करेगा, आपका सभी मास्टर्स, आपके लेजर हो गए, स्टॉक आइटम हो गए, सब कुछ आपका टैली में क्रिएट कर देगा। अब ये पूछता है do you want to save XML file. अगर आप एक्सएमएल के थ्रू एंट्री करना चाहते हैं तो आप यस करेंगे तो ये एक्सएमएल फाइल सेव करेगा, फिर उस एक्सएमएल फाइल को आपको इंपोर्ट करना रहेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका टैली यहाँ पे ओपन है और डायरेक्ट ही ये टैली में एंट्री कर दे तो आपको एक्सएमएल जनरेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप नो पे क्लिक कर देंगे। और ये क्या करेगा दोस्तों, आपका सारा डेटा यहाँ से उठा के टैली में पोस्ट कर देगा। आपके जो भी लेजर हो गए, स्टॉक आइटम हो गए, ये सभी चीज़ें आपकी वहाँ क्रिएट हो जाएंगी। अब यहाँ पे आ गया आप मास्टर प्रोसेस कंप्लीट करके। अगर मैं आपको टैली में चल के दिखाऊँ तो इधर अगर मैं लेजर में जाता हूँ, आप देख सकते हैं सभी लेजर्स अपने क्रिएट हो गए, जितने ज़रूरत के लेजर्स थे वहाँ पे। स्टॉक आइटम्स के अंदर लेके जाऊँ, आप देख सकते हैं सभी स्टॉक आइटम क्रिएट हो गए। और इसमें जो भी डिटेल वहाँ पे रहेगा आपका H S N S S C सब कुछ इधर लेके आएगा, आपका एस के कोड वगैरह इस तरीके से आ जाता है, टैक्स परसेंटेज आ जाता है। तो आपका प्रॉपर जो है वहाँ से सारा डिटेल इधर उठ के आ जाएगा। अगर आपके टैली में पहले से भी कुछ एंट्रीज हैं तो आप उसको भी कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे कुछ बटन्स भी दी हुई हैं। अगर आपको स्टेट वाइज सिंगल एंट्री करनी है, state wise with item without item करनी है, तो कुछ बटन्स हैं, आप इस बटन्स का यूज़ करके उस तरीके की एंट्री कर सकते हैं। बाकी डिटेल में एंट्री करने के लिए आपको इस बटन्स को यूज नहीं करना है, आपका एज it is ऐसे डिटेल में एंट्रीज पोस्ट हो जाया करेंगी। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ है ओन वाउचर टाइप। जैसे कुछ लोग करते हैं कि अपना खुद का वाउचर टाइप बना लेते हैं, Flipkart sales, Flipkart credit note, तो उस तरीके से भी आप बना सकते हैं। अगर मैं यहाँ चाहूँ तो एक वाउचर टाइप मैं अपना क्रिएट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप नंबरिंग मैनुअल रखेंगे तो वहाँ सीट का उठाएगा, ऑटोमेटिक रखेंगे तो टैली का खुद का ऑटोमेटिक आता है। तो वाउचर नंबरिंग आप मैनुअल ही रखिए ताकि आपका जो भी फ्लिपकार्ट का इनवॉइस नंबर है वो आए। और सेम ऐसे ही आप क्रेडिट नोट भी बना सकते हैं। और यहाँ पे प्रिवेंट डुप्लीकेट यस कर देंगे ताकि आपका डुप्लीकेट एंट्री टैली ना एक्सेप्ट करे, आप भले ही कितनी भी बार पोस्ट करें। अब यहाँ पे एक अपन क्या करेंगे, इसको रिप्लेस कर देंगे। जो ओन वाउचर टाइप है दोस्तों, इसको अपने को रिप्लेस कर देना है। जैसे यहाँ सेल्स लिखा हुआ है तो सेल्स को रिप्लेस कर देंगे फ्लिपकार्ट सेल्स से, रिप्लेस ऑल कर देंगे तो ये आपका जहाँ भी सेल्स लिखा रहेगा रिप्लेस हो जाएगा। सेम ऐसे क्रेडिट नोट भी कर देंगे तो यहाँ भी रिप्लेस ऑल करते हैं तो आपका क्रेडिट नोट भी रिप्लेस हो गया। ठीक है, और ये अपन डायरेक्ट तो पोस्ट कर ही सकते हैं दोस्तों। यहाँ से पोस्ट वाउचर पे क्लिक करेंगे, डायरेक्ट एंट्री पोस्ट हो जाएगी। अब इसमें साथ में ये टेम्पलेट वाउचर की भी मैंने सुविधा दे के रखा हुआ है।
तो आप टेम्पलेट वाउचर भी जनरेट करके पोस्ट कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे पोस्ट वाउचर पे क्लिक करूँगा, फिर वही पूछेगा आपको एक्सएमएल के थ्रू करना है। तो अगर आप एक्सएमएल से करना चाहें तो आप यस कर सकते हैं यहाँ से। तो यस करने से दोस्तों ये क्या करेगा, आपका एक्सएमएल जो है वो जनरेट कर देगा। तो आपको एक्सएमएल से फिर इंपोर्ट करना रहेगा। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सएमएल का ये पथ जो है वो आ चुका है, इसने एक्सएमएल फाइल जनरेट कर दिया। और अगर आप नो करते तो सीधा आपका टैली में पोस्ट कर देता। अपन एक्सएमएल से भी देख सकते हैं इसको इंपोर्ट करके। तो मैंने इसको कॉपी कर लिया, ये पथ जो यहाँ पे लिखा हुआ है, या आप सीधा एक्सएमएल फाइल का पथ वहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। यहाँ भी लिख के आता है, तो इसको यहीं से अपन कॉपी कर लेंगे और अपने को टैली में जाके बस यहाँ से इंपोर्ट कर लेना है। बाकी आप डायरेक्ट भी पोस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे इंपोर्ट में चले जाएंगे, इधर ट्रांजैक्शन में चले जाएंगे, बस आपको इधर एक्सएमएल सेलेक्ट करना है और इधर आप पथ पेस्ट करके इंपोर्ट कर लेंगे। और सेम चीज़ अगर आप दोस्तों चाहते हैं कि ये टेम्पलेट वाउचर का यूज़ करना भी, जैसे आप डायरेक्ट एक्सेल से इंपोर्ट करना चाहते हैं, आप टेम्पलेट वाउचर का सीधा यूज़ करके, तो आप ये टेम्पलेट वाली सीट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों टेम्पलेट सीट का यूज़ करने के लिए बस आपको यहाँ पे टेम्पलेट वाउचर पे क्लिक करना है और ये जहाँ भी आपकी फाइल रहेगी वहाँ पे आपका एक टेम्पलेट वाउचर सेव हो जाता है। अभी जैसे यहाँ पे मैं दिखाऊँ तो आपको V C H April month Flipkart करके इस तरीके से एक टेम्पलेट वाउचर सेव हो चुका है दोस्तों। अभी मैं आपको क्या करूँगा, एक ये टेम्पलेट की टी एस एफ फाइल दे दूंगा आपको, इसको आपके टैली के पास में रखना है। तो अब दोस्तों आपका जो टेम्पलेट है वो जनरेट हो ही चुका है। अब अपने को यहाँ इंपोर्ट में ट्रांजैक्शन में जाना है और यहाँ से एक्सेल सेलेक्ट कर लेंगे और जो भी अपना टेम्पलेट फाइल आपने सेलेक्ट किया था, आपने जनरेट किया था, उसको यहाँ से आपका जहाँ भी पड़ा हुआ है उसका पथ अपन यहाँ पे डाल देंगे और वो फाइल सेलेक्ट कर लेंगे जिसको आपको इंपोर्ट करना है। तो इसमें आप एक्सेल से भी इंपोर्ट कर सकते हैं, एक्सएमएल से भी इंपोर्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट भी पोस्ट कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप बैकअप वगैरह लेना चाहते हैं तो यस नो कर सकते हैं यहाँ पे। अब ये बता, बता देगा आपको कितनी एंट्रीज होने वाली हैं आपकी। आप यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो टैली क्या करेगा, इंपोर्ट कर लेगा। तो ये सभी ऑप्शंस अवेलेबल रहेंगे इस फाइल के अंदर में, आपको जैसा जो यूज करना है आप यूज कर सकते हैं। और सेम दोस्तों अपना इस सेल की एंट्री हो गई, आपको सेटलमेंट की भी एंट्री ऐसे ही कर लेना रहेगा। तो आपको डेटा सीट में ही सेटलमेंट वाली फाइल भी यूज करनी रहेगी। अच्छा, मैं इसका कैशबैक का भी एंट्री करके आपको दिखा देता हूँ। तो कैशबैक वाले में क्या है दोस्तों, जैसे आपकी ये फाइल है फ्लिपकार्ट की, तो अपने को कैशबैक सीट को पहले रख लेना है। अभी जैसे सेल्स रिपोर्ट पहले थी तो सेल्स रिपोर्ट इंपोर्ट किया, कैशबैक आप पहले रख लेंगे सीट में तो कैशबैक इंपोर्ट होके आएगा। तो कैशबैक में क्या होता है, आपका तीस चालीस रुपये करके पचास रुपये कुछ कुछ ऐसा कैशबैक आपको मिलता है, तो उसकी भी एंट्री करनी रहती है। इसको अपन सेव कर देते हैं फाइल को और यहाँ पे डेटा सीट में आएंगे, क्लियर करेंगे, लोड करेंगे।
और वाउचर शीट में आएंगे, इसको भी पिक करना रहेगा, क्लियर कर देता हूँ इसको, यहाँ पिक कर लेंगे। अब ये कैशबैक का भी डिटेल आ जाता है दोस्तों। अब इसमें कैशबैक वाले में क्या है कि आपका आइटम नहीं रहता है, तो आइटम नहीं होने की कंडीशन में बस आपको ये विथ इन्वेंट्री वाले को आपको नो करके रख देना है। तो यहाँ पे आप नो कर देंगे तो आपका बिना आइटम की एंट्री होगी, क्योंकि इसमें आइटम तो आता नहीं है। और सेम इसका भी वही प्रोसेस रहेगा, इसको अपने को वैलिडेट कर देना है। अच्छा, यहाँ पे मैं डेट चेंज कर देता हूँ, मेरा टैली एजुकेशनल मोड में है, इसको वैलिडेट करेंगे, पोस्ट मास्टर पोस्ट वाउचर करेंगे। एक बार टैली में देखते हैं ये वाला पोस्ट हो गया क्या। ठीक है, 92% हो चुका है। जो भी अपन इंपोर्ट किए थे उसमें डेढ़ हज़ार समथिंग बारह सौ तेरह सौ के आसपास एंट्रीज थी। इंपोर्ट कंप्लीट सक्सेसफुली, कोई एरर नहीं आया, कुछ भी एरर नहीं आया। ये दोस्तों इस फाइल की खासियत है। ये जो नई फाइल मैंने बनाया है Tally Prime 5 के लिए, इसमें आपको कभी कोई एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा। इंपोर्ट हो जाएगा आपका सक्सेसफुली, कोई कहीं दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, अपना वो वाली एंट्री तो इंपोर्ट हो गई। चलिए इसको भी पोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से भी पोस्ट मास्टर कर देंगे, मास्टर कंप्लीट हो गया। पोस्ट वाउचर कर देंगे, नो पे मैंने क्लिक किया। अब ये वाउचर की भी पोस्टिंग कर देगा डायरेक्ट ही। तो ये आपका वाउचर पोस्ट कर देगा और आपका सेम ऐसे देखिए अभी डायरेक्ट प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे आपको जाके दिखाऊं तो इस तरीके से अपनी दोस्तों कुछ एंट्रीज आई हुई है। तो अगर आपको मैं ओपन करके दिखाता हूँ तो यहाँ पे आपका सेल की एंट्री जैसे दिख रही है, इसमें आपका स्टेट वगैरह कौन से स्टेट का क्या सप्लाई हो सारा डिटेल यहाँ पे आता है। और साथ में आपका जीएसटी वगैरह आ गया, नरेशन वगैरह सब कुछ प्रॉपर आ जाता है दोस्तों। सेम ऐसे ही अगर आपका क्रेडिट नोट वगैरह का रहेगा, क्रेडिट नोट का भी डिटेल आएगा। आपका कैशबैक का है, कैशबैक का भी वैसे ही आएगा। तो अब ये जैसा अपना क्रेडिट नोट का है तो ये क्रेडिट नोट की एंट्रीज भी इसी तरीके से आ जाती हैं। इसमें सारा चीज़ आता है आपका, ओरिजिनल इनवॉइस नंबर कौन सा था, कौन सी डेट का था, ये सारा कुछ सब कुछ कैलकुलेशन वहीं से होके आ जाता है। सारा कुछ ये कैलकुलेट करके आपकी एंट्रीज करता है, आपको कहीं कुछ चेंज करने कहीं कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर आप आइटम नेम वगैरह अपने टैली के हिसाब से रखना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं। आपका जो भी लेजर डिटेल वगैरह है, अगर आपको कुछ सीट के अंदर चेंज करना है तो आप उसको भी चेंज कर सकते हैं। और ये दोस्तों अपने कैशबैक की एंट्री, तो उनका जो डेबिट नोट रहेगा अपना क्रेडिट नोट रहेगा, आपका जो क्रेडिट नोट रहेगा उनका डेबिट नोट रहेगा। इस तरीके से एंट्रीज हो जाती है कैशबैक वाली भी। और सेम ऐसे ही दोस्तों अपन सेटलमेंट की भी एंट्री करेंगे। तो सेटलमेंट फाइल को भी बस आपको यहाँ पे जैसे ये सेटलमेंट फाइल है, तो अब इसमें सेटलमेंट फाइल से दोस्तों ये सभी चीज़ें उठाता है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे आपका एमपी फीस आता है, स्टोरेज एंड रिकॉल करके आता है, ऐड करके आएगा, टी इसमें आपका जीएसटी डिटेल से डिटेल उठाएगा, तो ये सारा डिटेल उठाता है, ऑर्डर शीट का डिटेल उठाएगा। इसमें अपने को ऑर्डर शीट बस पहले रखना रहता है और सेम यही फाइल को अपने को डेटा शीट में लोड करना है। इधर क्लियर करते हैं, लोड करेंगे। अब अपने को ये फाइल सेलेक्ट कर लेना है।
तो ये सारा का सारा डिटेल आपका यहाँ पे मर्ज करके लेके आ जाएगा। और अपने को अभी यहाँ पे अलग अलग सेटलमेंट की सीट है, बाकी सबका आप सेटलमेंट से कर सकते हैं, जो अलग सीट है उसको आपको अलग से करना है। तो अब जैसे यहाँ फ्लिपकार्ट सेटलमेंट करके आ रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे अपन पिक करेंगे। अब इसमें पिक बटन पे क्लिक करूँगा तो आपका सारा का सारा डिटेल क्या करेगा, उठा के यहाँ पे लेके आ जाएगा। तो अब दोस्तों ये सारा डिटेल आपका यहाँ पे आ चुका है। सेम इसमें भी आपको वैलिडेट करना रहेगा, तो आप वैलिडेट करेंगे, आपका वैलिडेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब इसमें आपका फ्लिपकार्ट में एक ही N E F T I D यहाँ पे डली हुई है, फिर उसके नीचे दूसरी N E F T I D आएगी, मतलब एक ही सीट में कई सारी एंट्रीज आपकी रहती हैं। अब जैसे ये इसमें ये जो लेजर्स हैं अपन इसको पहले क्रिएट कर लेते हैं टैली के अंदर में। तो आपको लेजर एक ही बार क्रिएट करने हैं, तो जो भी एक्सपेंस वाले लेजर हैं सब में अट्ठारह परसेंट जी एस टी रखना है, जो इनकम वाले लेजर हैं वो आपके इनकम वाले में जाएंगे। मैं इस सेटलमेंट सीट का यूज़ करके अभी लेजर क्रिएट कर लेता हूँ। बाकी आप चाहें तो आप मैनुअल क्रिएट कर सकते हैं। मैनुअल क्रिएट करेंगे आपको उसमें एसएससी कोड और बाकी चीज़ें डालना रहता है, तो आप मैनुअल क्रिएट करिए। लेजर वन टाइम क्रिएट करना है तो आप मैनुअल क्रिएट कर लीजिए, ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा लेजर्स भी नहीं रहते हैं, सात आठ दस लेजर्स हैं, वो आप मैनुअल क्रिएट कर लीजिए, या तो आप चाहें तो इस ऑर्डर इस सेटलमेंट सीट का यूज करके क्रिएट कर सकते हैं। तो अब मैं सेटलमेंट सीट में यहाँ पे वैलिडेट कर दिया है, लेजर्स यहाँ पे कुछ आ गए। मैं इन लेजर्स का नाम चेंज कर दूँगा, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ फ्लिपकार्ट सेटलमेंट से और यहाँ पे आके मैं इसको पेस्ट स्पेशल करूँगा, वैल्यू और ट्रांसपोज कर देता हूँ। ये अपना वहाँ से इधर पेस्ट हो जाएगा। अब इसमें आपको जो जिस ग्रुप में रखना है आप वो ग्रुप यहाँ पे डिसाइड कर दीजिए। ठीक है, अब इसको यहाँ पे ग्रुप डालने के बाद में अपन यहाँ से पोस्ट मास्टर करेंगे तो आपका टैली में मास्टर जो है वो क्रिएट हो जाएंगे। अब उसके बाद अपन इधर फ्लिपकार्ट सीट में आके दोस्तों अब यहाँ से पोस्ट कर लेते हैं एंट्रीज़ को। तो अब मैं इसमें क्या करता हूँ, पोस्ट वाउचर पे क्लिक करता हूँ। अब ये पूछेगा आपसे कि रिसिप्ट की एंट्री होने जा रही है, आप चाहते हैं एंट्री करना, एक्सएमएल जनरेट करना, तो अगर आप चाहें यस करके एक्सएमएल से भी एंट्री कर सकते हैं, नो करेंगे तो डायरेक्ट सीधा एंट्री पोस्ट कर देता है। अभी जैसे रिसिप्ट पोस्ट हो गया, उसके बाद फिर नेक्स्ट ये पूछेगा आपका जर्नल के लिए जो आईजीएसटी से रिलेटेड एक्सपेंसेस हुए हैं, आप उसमें भी नो करेंगे, उसकी भी एंट्री अपनी हो जाएगी। फिर ये सीजीएसटी से रिलेटेड एक्सपेंसेस के लिए पूछेगा कि आपके एक्सपेंसेस जो हैं उसके आप एंट्री करना चाहते हैं, इसको भी आप नो करिए, वो भी एंट्री हो जाएगी। अब ये सभी एंट्रीज अपनी कंप्लीट हो गई दोस्तों। बाकी आप चाहें तो यहाँ पर कुछ अलग से बटन्स भी दी हुई हैं, अगर आप सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ रिसिप्ट की एंट्री करना चाहते हैं तो पोस्ट रिसीव वाली बटन यूज करेंगे, सिर्फ जनरल की एंट्री करना चाहते हैं जनरल वाली यूज करेंगे, और T C S T D S अलग से एंट्री करना चाहते हैं तो यहाँ अलग अलग बटन्स भी दी हुई हैं, आप अपने सुविधा अनुसार इन अलग अलग बटन्स का भी यूज कर सकते हैं। अगर आपका कुछ एरर है दोस्तों तो यहाँ पे एरर भी दिखाएगा, जैसे आपका सी जी एस टी से रिलेटेड अगर कोई एंट्री नहीं थी उस वाउचर में तो आपको बताएगा इस वाउचर में कोई एंट्री नहीं थी, आपका आई जी एस टी से रिलेटेड एंट्री थी वो एंट्री हो चुकी है। एक बार चल के यहाँ पे अगर चेक करें फ्लिपकार्ट के लेज़र में तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सभी एंट्री आ चुकी हैं। रिसिप्ट की एंट्री कोई मैं ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अपने को इतने का पेमेंट जो है उन्होंने रिलीज़ किया ये सब ऑर्डर के अगेंस्ट में, और साथ में इतने का उन्होंने डिडक्शन किया।
और ये भी आपका जो रिटर्न है, जिस जिस का रिटर्न हो गया आइटम्स का, उसका भी उन्होंने डिडक्शन किया और लास्ट में आपको बैंक में उन्होंने इतना पैसा दे दिया। तो ये क्या है, सभी एंट्रीज बिल बाय बिल होती हैं और सेम ऐसे ही आपका यहाँ पे जीएसटी से रिलेटेड अगर आपका जो भी एक्सपेंसेस से रिलेटेड चीज़ें हैं तो इसमें भी आपका बिल बाय बिल डिटेल की एंट्री हो जाती है। जैसे आईजीएसटी वाली एंट्रीज हो गई, किसके में किस किसमें किसमें आपका आईजीएसटी डिडक्ट हुआ है, कौन कौन से एक्सपेंसेस लगे हैं, क्या टीसीएस टीडीएस कटा है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे एक साथ एंट्री होकर आ जाती है। सेम ऐसे ही आपका सीजीएसटी से रिलेटेड रहेगा, सीजीएसटी वाली भी एंट्री आएगी। और इसमें आपका बिल वाइज एंट्री करने से फ़ायदा क्या होता है दोस्तों, आप यहाँ पे बिल वाइज डिटेल देख सकते हैं कि अभी आपका कौन कौन सा ऐसा ऑर्डर है जो पेंडिंग है, जिसका अपने को पैसा लेना बचा हुआ है, तो आपको यहाँ पे डिटेल भी वो दिखते रहता है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों इस फाइल का आप यूज कर सकते हैं। इसमें और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसका आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट हो गया, टू ए की एंट्री हो गई, स्टेट वाइज एंट्री हो गई, सभी एंट्रीज आप कर सकते हैं। बाकी ई कॉमर्स के लिए परफेक्ट है ही, उसमें आपको कहीं कोई कॉपी पेस्ट नहीं करना पड़ता, आप सीधा का सीधा यहाँ से सीधा अपलोड करिए और एंट्रीज को इंपोर्ट कर लीजिए। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइए कमेंट करके। मैं इसका लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर डाउनलोड करिए अगर आपको ज़रूरत है तो। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.